दक्षन अफ्रीका में भारत के अनेक प्रदेशों से लोग जाकर बसे थे इन में कुछ स्वतंत्र मजदूर थे, कुछ गिर्मिटिया मजदूर, कुछ छोटे सरकारी नौकर और कुछ व्यापारी इन्हे व्यापारियों में एक थे दादा अब्दुल्ला जिनका वहां काफी काम फैला हुआ था उनके एक मुकदमे के सिलसिले में मोहंदास करमचंद गांधी दक्षन अफ्रीका पहुचे एक दिन जब गांधी जी ट्रेन से चाल्स टाउन जा रहे थे तब उनके साथ एक ऐसी खत्ना हुई जिसने उनकी जीवन दिशा ही बदल दी उस समय रेल गाड़ी नेटाल की राजधानी मोरिसबर्ग स्टेशन पर पहुची गांधी जी पहले दर्जे में सफर कर रहे थे उनके पास टिकेट पी था लेकिन अंग्रेज रेल अफसर ने उन्हें डिब्बे से उतर कर तीसरे दर्जे में सफर करने के लिए कहा गांधी जी ने इसका विरोध किया और उसे प्रथम शेर्णी का टिकेट दिखा कर बोले मुझे इस डब्बे में सफर करने का कानूनी हक है गांधी जी का विरोध देखकर उस अंग्रेज अफसर ने एक सिपाही से न सिर्फ गांधी जी का सामान नीचे पिकवा दिया बल्कि उन्हें भी धक्के देकर नीचे उतरवा दिया दरसल इसी क्षण गांधी जी को अनुभव हुआ था कि गोरे लोग काली लोगों से कितनी नफरत करते हैं मुझे जो तकलिश मिली है वो तो उतरी है पर ये रंग भेट तो एक महारोग है इसे मिटाने की शक्तिय अपने में हो तो मुझे उसका उपयोग करना चाहिए पर चहे जो भी कश्ताइं उन्हें सेहना चाहिए रेल तो जा चुकी थी, गांधी जी ने तुरंत रेल के मैनेजर को तार दिया, दादा अब्दुल्ला को भी तार दिया और उन्हें सारी स्थिती बताई आखिर अगले दिन जब दूसरी गाड़ी आई, तब गांधी जी चाल्स टाउं पहुँजे, लेकिन प्रथम श्रेणी के डिब्बे में ही बैचकर चाल्स टाउं से जोहनस बर्ग की यात्रा, गांधी जी को एक सिक्रम में करनी थी, सिक्रम वाले ने उन्हें कुली समझ कर अंदर नहीं बैठने दिया, बलकि कोचवान के पास बिठा दिया थोड़ी देर बाद सिक्रम कंपनी के उस गोरे को सिग्रेट पीने की इच्छा हुई, तो उसने गांधी जी से कहा तुम नीचे बैठो, क्यूंकि उसे कोचवान के साथ वाली सीट पर बैठना था, गांधी जी अब बरदाश्ट नहीं कर सके, एक तो अंदर बैठने नहीं दिया, फिर कहता है कोचवान के पैरों के पास बैठो, उन्होंने मना कर दिया फिर क्या था, वो अंग्रेज आग बबूला हो गया, उसने गांधी जी पर घूं से थपड़ बरसाने शुरू कर दिये गांधी जी के जी में आया कि उस गोरे की दाढ़ी नूचले, पर वो सिक्रम के सीख्चे मस्बूती से पकड़े रहे उस गोरे ने बहुत खीश्टान की, पर वो उन्हें वहां से हटा नहीं पाया बाकी अंग्रेज यात्री ये सब देख रहे थे, उन में से एक बाहर आया, उस दे सिक्रम के मालिक को बहुत डाटा भटका रहा मामला तो शान्त हो गया, परन्तु गांधी जी के मन में रंग भेद नीती के खिलाफ एक और विचार छोड़ गया जब मुकदमे का काम खत्मों गया, तो गांधी जी भारत वापिस आने को तयार है, पर दक्षन अफ्रीका में भारतियों के दुर्दशा ने उन्हें परेशान कर दिया था उस दिन मोहंदास करमचन गांधी को विदाई देने के लिए सभा आयोचित की गई थी अबदुल्ला सेथ ने कहा, इन्होंने यहां मुसीबते झेली और भारतियों के दुखधर्द को जाना है और समझा है अभी कुछ देर पहले एक अख़वार के कोने में छपी इस खबर के बारे में मुझसे बात कर रहे थे जिसका मतलब यह है कि हिंदुस्तानियों को नेटाल की कॉंसिल में चुनने का जो हक हासिल है वो छीन लिया जाए इस विशे पर जो बिल पेश किया गया है उस पर असेम्बली में बहस हो रही है और अब मिस्टर गांधी कहते हैं कि अगर ये कानून जियों का त्यों पास हो गया तो आप लोगों के लिए बहुत तकलीफ दे होगा ये तो हिंदुस्तानियों के हस्ती मिटाने का पहला ख़दम है फिर तो सभा में चारों और से आवाजें उठी अब्दुल्ला भाई मिस्टर गांधी को रोक लीजिए रोक लीजिए मिस्टर गांधी हमें ऐसी मुशिवतों से बढ़ा सकते हैं आखिर गांधी जी एक महिने रुपने के लिए तैयार हो गए उन्होंने एक याचिका तैयार की जिसमें इंग्लेंड के समराच से प्राथना की गई थी कि वो विध्यक को स्वीकृति ना दें उस पर हजारों भारतियों ने दस्तखत किये थे और ये याचिका समराच ने स्वीकार कर ली अब तो गांधी जी को दक्षन अफ्रीका में लंबे समय तक रोखने की पूरी कोशिश होने लगी फिर गांधी जी दक्षन अफ्रीका के भारतियों की समस्याओं के लिए लड़ने लगी उन्होंने नेटाल इंडियन कॉंग्रिस की स्थापना की उनके नित्रित्व में भारतिय समाज में एकता आने लगी केप टाउन कि दक्षन अफ्रीका की गोरी सरकार की रंगभेड नीती के कारण भारतियों पर होने वाले जुल्म के लिए लड़ने में उन्हें समय लगेगा इसलिए वो अपना परिवार लेने भारत लोटे परिवार सहित जब वापस दक्षन अफ्रीका पहुँचे तो नेटाल बंदरगाँ पर गोरे लोगों की भारी भीड उनका विरोत करने के लिए जमा थी काफी देर तक अपने परिवार की सुरक्षा के लिए वो जहाज पर ही चड़े रहे कस्तूरवा और बच्चे तो किसी तरह रुस्तम सेच के यहां सुरक्षित पहुँच गए बाद में जब लोग इधर उदर हो गए तो एक अंग्रेज अफसर मिस्टर लाटन गांधी जी को अपने सरक्षन में लेकर बाहर निकले लेकिन किसी ने पहचान दिया और फिर उन पर घूसों थपड़ों लातों का हमला हुआ तभी पुलिस सुप्रिंटेंडेंट मिस्टर अलेक्जांडर ने एक पुलिस टुकडी फीश दी जिसने गांधी जी को खेड लिया और भीड के हमले से बचा कर सुरक्षित ले गई अगले दिन गांधी जी को उपनिवेश मंत्री मिस्टर चेंबरलेन का तार मिला कि वो हमला करने वालों पर मुकद्मा चलाएं लेकिन गांधी जी ने ऐसा करने से मना कर दिया इससे गोरे लोग बहुत शर्मिंदा हुए सन 1904 में गांधी जी ने इंडियन ओपिनियन सापताहिक पत्र प्रकाशत करना शुरू किया सन 1906 में वहां विद्रोही जुलू लोगों पर पुलिस ने जुल्म ठाए घायलों की अस्पताल में चिकित्सा भी नहीं की गई तब ये काम गांधी जी ने अपने उपर ले लिया घायलों का उपचार किया कुछ समय बाद ट्रांसवाल की सरकार ने एक कानून खोशित किया कि हर भारती इस्तरी पुरुष जो ट्रांसवाल में रहता है उसको अपनी रजिस्ट्री करानी होगी और एक प्रमानपत्र लिना होगा जिस पर शरीर के खास चिन पहचान के लिए लिखे जाएंगे गांधी जी ने बताया मेरी जानकारी में दुनिया की किसी हिस्से में स्वतंत्र आदमियों के खिलाफ ऐसा कोई कानून नहीं है कानूनन उंगलियों की छाथ तो अपराजियों से ली जाती है सभा में लोग उत्ते जित हो उठे वो घुस्से से भरे हुए थे लेकिन गांधी जी ने उन्हें शांत किया और बोले कि हमें शांतिपूर्ण और अहिंसक तरीके से आंदोलन चलाना है चाहे हमें कितने ही कष्ट क्यों न जहिलने पड़े क्योंकि यदि इस कानून को हमने लागू होने दिया तो फिर ऐसा कानून सारे दक्षन अफ्रीका में बनाया जाएगा गांधी जी और अन्य नेताओं ने परमिट दफ्तर पर धरना दिया गिरफ्तार हुए पर एक हफ्ते बाद जर्नल स्मच्स से बाचीत होने के बाद सभी छोड़ दिये गए दक्षन अफ्रीका की रंगभेद नीती के खिलाफ चल रहे आंदोलन के प्रती कुछ अंग्रेजों में सहनुभूती की भावना भी थी उनमें से एक थे मिस्टर केलनबेक उन्होंने बहुत बड़ी जमीन गांधी जी को दे दी जहां गांधी जी ने टॉल स्ट्वाय फार आपना की जिन दिनों गांधी जी दक्षन अफ्रीका में रंगभेद के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थी गोपाल कृष्ण गोखले ने इंग्लें में उनके काम की जानकारी प्राप्त करने पर कहा था यह आत्मी भविश्य में भारत का नेता हुगा सन 1912 में गोपाल कृष्ण गोखले दक्षन अफ्रीका गए 15 दिन खूम खूम कर वहां की सारी जानकारी प्राप्त की और भारतीयों से कहा मैं नहीं समझता कि कोई भी सरकार रंग और जाती भीद की नीती अपना कर टिक सकती है इस काले कानून को हटाने के लिए मैं आपके साथ हूँ गोपाल कृष्ण गोखले ने गांधी जी की शक्ति को भी पहचान लिया था भारत में उस समय स्वतंत्रता आंदोलन चल ही रहा था गोखले ने तब गांधी जी से कहा था अब आपको एक साल के अंदर भारत लोटाना चाहिए इधर भारत में कॉंग्रिस दक्षण अफ्रीका में भारतियों पर होने वाले अत्याचारों के खिलाफ गांधी जी के संखर्ष को अपने अधिवेशनों में नयतिक समर्थन प्रदान कर रही थी प्रिटिश सरकार भी ये बात समझती थी के भारतिये कॉंग्रिस दक्षण अफ्रीका के प्रती पूरी तरह चोकन्नी है और उसके लिए विश्व जनमत का ध्यान खीशने की पूरी कोशिश कर रही है सन 1909 में मदन मोहन मालविये के अध्यक्षटा में लहोर में कॉंग्रिस अधिवेशन हुआ उसमें अन्य प्रस्तावों के साथ दक्षण अफ्रीका के बारे में भी एक प्रस्ताव पास किया गया यह कॉंग्रेस मिस्टर एम के गांधी तथा उनके वीर और निष्ठावान साथियों को हर्दिक प्रोचसाहन देती हुई प्रत्यक जाती और धर्म के भारतवासियों से अन्रोथ करती है कि दक्षण अफ्रीका के अधिकार युद्ध में लड़ने वाले वीरों की साहिता के लिए जी खोल कर आर्थिक साहिता दें भारत लुटने पर गोखले ने कॉंग्रेस अधिवेशन में तथा भारती नेताओं को वहां भारतियों पर होने वाले अत्याचारों की जानकारीती तथा जुल्म करने वालों के खिलाफ निंदा प्रस्ताव भी पास कराया उधर दक्षन अफ्रीका में गोखले के आने से वहां के भारतियों का उत्साह बढ़ गया गांधी जी ने अभी भारत वापस आना ठीक नहीं समझा क्यूंकि वो जानते थे गोरी सरकार पर भरोसा करना मुश्किल है उन्होंने आंदोलन और तेज कर दिया इनहीं दिनों केप टाउन सुप्रीम कोट ने ये फैसला दिया कि दक्षन अफ्रीका में हुए वो विवहा जो इसाई धर्म के अनुसार नहीं हुए हैं गयर कानूनी समझे जाएंगे इस फैसले ने आग में घी का काम किया अब महिलाओं ने भी आंदोलन शुरू कर दिया टॉल्स्टाय आश्रम की महिलाएं अपने गोद में बच्चों को लिए निकली कस्तूरबा गांधी भी साथ थी आंदोलन के लिए निकलते समय उन्होंने गांधी जी से कहा मैं हिम्मत हार कर चली आओं तो आप मुझे ना अपनाई मेरी लड़की कश्च सह सकते हैं आप लोग सह सकते हैं और मैं अकेली ही नहीं सह सकती ठीक है जाओ अपना ख्याल रखना उन सब महिलाओं को जेल में बंद कर दिया गया महिलाओं के जेल जाने पर दक्षन अफ्रीका के भारतियों में नई चेतना आई भारत में भी नेता चिंतित हुए इस बीच गिर्मिटिय मजदूर यानि मालिक के पास एक अनुभंद के तहत काम करने वाले मजदूर भी अपनी तकलीफें लेकर गांधी जी के पास आए वो हज़ारों थे गांधी जी ने सूचा कि इन सब को ना तो वो रख सकते हैं ना खिला सकते हैं इसलिए ये लोग काले कानून तोड़ें और जेल जाएं उन्होंने इन पांच हजार मजदूरों को जेल में होने वाली परिशानिया समझा दी फिर भी वो सब नेटाल से ट्रांसवाल की पैदल यात्रा पर चल पड़े अपने अधिकारों की मांग के नारों के साथ साथ गांधी जी जिनदाबाद वहां रहने वाले भारतियों की नई चेतना जो आंदोलनों का रूप धरकर सामने आ रही थी उससे बहुत परेशान थी ट्रांसवाल पहुंचने पर गांधी जी और अन्य नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया बात में पूरे जुलूस को गिरफ्तार कर लिया गया गांधी जी की इस गिरफ्तारी की खबर जब भारत पहुंची तो सभी और क्रोथ की लहर जा गई उस समय के वोई सुराय लौड हार्डिंग ने सार्विजनिक रूप से दक्षन अफ्रीका की सरकार की निंदा की और सत्याग्रह को ठीक बताया उन्होंने अपना एक विश्वस्त सरकारी कर्मचारी वहां के भारतियों की मदद के लिए भीजा इसी बीच दीन बंधु एंड्रियूज और पियर्सन भी दक्षन अफ्रीका पहुँचे इससे समझोते की बातचीत संभव हुई और प्रवासी भारतियों के संखर्ष का संतोशनक अंधुआ आखिर 18 जुलाई 1914 को गांधी जी ने हमेशा के लिए दक्षन अफ्रीका छोड़ दिया ये बात अलग है कि दक्षन अफ्रीका की सरकार आज भी रंगभेत की नीती को अपनाए हुए है झालग है